नमस्कार महँदेवान सू अब देख रहे हैं बिहार विधान सभाण चुनाव के पहले फेस को नॉम्मिनेशन खत्म हो गया मकामा के बहु बली अनन सिंग ने नावंकन किया नावंकन करने के बाद जब मीडिया कर्वियों ने उसे सवाल किया कि क्या इस बिहार विधान सभा के बाद जो नतीजे आएंगे उक्या 53 आदब सीम बनेंगे तो अनन सिंग माने साफ कर दिया अचय एक इतीहां से जहां पहर है उसकी सरकार बनी है जहां अपर जिसके आले गहीं जहार है तकपे बना है उसकी सरकार बना तरशी मुच्वार मुच्नि आप खगनी जै दरसल आपको बताथे कि बहार विधानसवा चुनाव में इस बार बाहुबली अनज्थ सिंग ने राज़त के टिकट से मुकामा विधानसवा छीट से नामन कर्द दाखिल किया है मकामा विधान सवाचीट से 2015 में निर्दलिये चुनाव जीती अनन्द सिंग ने इस बार राजत का दामा थाम लिया है और चुनावी दंगल में कूद गया है बहुवली अनन्द सिंग ने कहा है अब तेसपी यादब को सीम बनाएंगे और नितीज कुमार जेल में होंगे लेकिन पिछले कुछ साल में दोनों की बीच तलकियां इसकदर बढ़ गई कि वे अब आरजेडी में आ गये हैं वे 47 केस में इन दिनों जेल की सजा काट रहे हैं राज़त में इंटरी के साथ ही अनन्द सिंग ने एलान कर दिया है कि वो तेसपी यादब को मुखमंतरी बनाएंगे और नितीज कुमार को जेल भीजवाएंगे एक बीडियो में अनन्द सिंग दो टूक लहजे में कह रहे हैं कि विहार विदान सवाज चुनाव के बाद तेसपी यादब के नितिरत में आर्याडी की सरकार बनेगी आगे कहते हैं तेसपी यादब मुखमंतरी बनेंगे और नितीज कुमार जेल जाएंगे बहुत बादी अनन्द सिंग ये कहते हैं नितीज कुमार जेल में पतनी ने बीते लोगसवाज चुनाव में मुंगेड से चुनाव भी लड़ा था बतार लेकिन वो ललन सिंग के सामने हार गए थे और अब अनन्द सिंग आर्जीडी के टिकट पर एक मुकामा से ताल ठोक रहे हैं और जब नॉमिनेशन कर निकल रहे थे तो मीडिया कर्मियों ने उनसे सवाल किया कि क्या तेस्पी यादब सियम बनेंगे अनन्द सिंग का दोटूक जवाब था तेस्पी यादब सियम ही नहीं बनेंगे बलकि नितीश कुमार जेल के अंदर होंगे फिलाल अभी तक के लिए इतना ही आप देखते रहें नूज फोर दोनेशन